हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में आपको ये बताऊंगी कि कैसे हमने Armhole ki cutting करनी है। और ये डिज़ाइन की वीडियो मैंने पहले अपलोड कर दी है। ये मेरा बैक साइड का पार्ट है और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और जितना हमें जैसे कि कटिंग चाहिए, हम Armhole से यहाँ से रखेंगे अपना ये cardigan और Armhole तक नाप लेंगे। जितनी आपको लेंथ चाहिए उसके अकॉर्डिंग लेंथ रख लीजिए। ये मैंने सत्रह इंच रखी है लेंथ। अब मैं Armhole ki cutting करूँगी। तो Armhole ki cutting करनी बहुत आसान है। हम पाँच तीन दो एक कटिंग करेंगे। पाँच तीन दो एक की यहाँ से भी करेंगे और यहाँ से उल्टी साइड से करेंगे, ठीक है। पहले यहाँ से हमने स्टार्ट करना है, ठीक है। और इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है कि डिज़ाइन हमारा चलता जाएगा और हमारी कटिंग भी होती चली जाएगी। तो देखिए यहाँ पर ये दो फंदे लेंगे ऐसे सिलाई में, ठीक है। दो फंदे ऐसे सिलाई में लेंगे और इसको दो का एक कर देंगे यहाँ पर। फिर से ये वाला फंदा इस सिलाई में डालेंगे और ये वाला और ये वाला दो का एक कर देंगे। दो फंदे कम हो गए हमारे। फिर से ये वाला फंदा इस सिलाई में डाल के फिर ये वाला फंदा लेंगे और ये वाला फंदा दो का एक कर देंगे। ये देखिए, और ढीला ढीला हमने करना है, टाइट नहीं करना। तीन फंदे कम हो गए। अब फिर से ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे इस सिलाई में लेकर दो का एक, चार फंदे कम हो गए। फिर से ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे और दो का एक कर देंगे। ये देखिए पांच फंदे मैंने कम कर लिए हैं। अब हमारा देखिए डिज़ाइन जैसा चल रहा था ना, सेम वैसे ही हमने बनाते चले जाना है। अब यहाँ पर देखिए ये वाला हमारा बेल से चल रही थी तो हमने इसको सीधा बना लेना है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दो फंदे उल्टे हैं तो दो फंदे उल्टे बना लेंगे। फिर फंदे को पीछे, मतलब अब जैसा हमारा यहाँ पर डिज़ाइन है सेम हमने वैसे ही बना लेना है। और बहुत सुंदर लगेगा जब आप इस डिज़ाइन को अपने cardigan में बनाएंगे। तो चलिए मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ इस रो को। उल्टी साइड से यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी, ठीक है।
तो ये देखिए हमने सीधी रो तो कंप्लीट कर ली है। अब ये उल्टी साइड में हमने देखिए कैसे घटाना है। ये दो फंदे हम ऐसे लेंगे, ये देखिए, और इसको उल्टा यानी दो का एक कर देंगे। फिर ये वाला फंदा उतारेंगे इस सिलाई पे, और ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेकर दो का एक करेंगे। दो फंदे कम हो गए। अब फिर से ये वाला फंदा और ये वाला फंदा, ये देखिए दो का एक कर देंगे। तीन फंदे कम हो गए, ये वाला फंदा लेंगे और ये वाला फंदा, चार, फिर ये वाला फंदा लेंगे और ये वाला फंदा, पाँच। पाँच फंदे देखिए मैंने कम कर दिए इसमें। बाकी उल्टी रो तो हमने पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। और यहाँ पर ये पूरा उल्टा उल्टा बनाकर यहाँ पर देखिए एक फंदा हमने बिना बुने ये वाला छोड़ देना है। तो मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए एक हमने ये वाला फंदा बुना नहीं है, इसको देखिए कैसे घटाएंगे। ये जो चेन होती है ना हमारी, बिल्कुल स्मूथ ऐसे चेन बनती चली जाएगी। अगर हम इस फंदे को बुन लेंगे तो कटाव सा हो जाएगा और वो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए आपने इस फंदे को नहीं बुनना है। और ऐसे दो फंदे हम उतारेंगे, बिना बुना फंदा है और ये वाला हमने बुन रखा है, तो दो फंदे उतारेंगे और ये बिना बुना फंदा इस फंदे से ऐसे गिरा देंगे। तो एक हमारा यहाँ पे कम हो गया इस रो में। हमने तीन फंदे कम करने हैं ना इस रो में, एक फंदा हमने कम कर लिया। अब ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे और दो का एक कर देंगे, दो फंदे कम हो गए। फिर ये वाला फंदा लेंगे और ये वाला फंदा दो का एक कर देंगे, तीन फंदे देखिए हमने कम कर लिए हैं इस रो में। पाँच तीन हमने कम कर लिए हैं, पाँच फंदे पहले कम कर लिए, तीन फंदे अभी कम कर लिए। फिर बाकी हमारा जैसा डिज़ाइन चल रहा है ना सेम हमने बना लेना है। तो चलिए मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं उल्टी साइड में भी दिखाती हूँ आपको। अब यहाँ भी देखिए एक फंदा हमने बिना बुने छोड़ दिया है। अब ये देखिए रॉन्ग साइड में जो बिना बुना फंदा और ये वाला फंदा हम इस सिलाई में ऐसे उतार लेंगे और ये वाला फंदा और इस फंदे से ऐसे स्किप कर देंगे। एक फंदा कम हो गया, फिर ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे कम हो गए, फिर ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे, दो का एक कर देंगे, तीन फंदे कम हो गए। बाकी हमने सारा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेना है उल्टी रो।
तो ये देखिए सीधी तरफ़ फिर से हम आ गए हैं। अब इस रो में हमने दो फंदे कम करने हैं। ये देखिए ये दो फंदे हमने ऐसे उतार लेने हैं और ये बिना बुना फंदा है, ये इसके ऊपर से ऐसे स्किप कर देंगे। फिर ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे और दो का एक कर देंगे। ये देखिए दो फंदे हमारे कम हो गए और अब जैसा हमारा डिज़ाइन है हमने बना लेना है। तो चलिए मैं इसको बना लेती हूँ, उल्टी तरफ़ से भी आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए उल्टी तरफ़ से ये बिना बुना फंदा है और ये वाला फंदा हम उतारेंगे इस सिलाई पे और ऐसे इसको इसके ऊपर से गिरा देंगे। एक फंदा कम हो गया, फिर ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे और दो का एक कर देंगे। देखिए दो फंदे कम हो गए, बाकी हमने ये पूरे फंदे उल्टे उल्टे बना लेने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच तीन दो हमने घटा लिए हैं। अब सिर्फ एक फंदा हमने कम करना है और ये देखिए बिना बुना फंदा और ये वाला फंदा उतारेंगे और ये इसके ऊपर से ऐसे स्किप कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर पूरी हमारी Armhole ki cutting हो गई है। और बाकी अब हमने जैसा हमारा डिज़ाइन है ना, सेम हमने वैसे ही बना लेना है। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लेती हूँ इस रो को। उल्टी साइड में भी आपको दिखा देती हूँ एक। तो ये देखिए रॉन्ग साइड से एक फंदा कम करना है हमने। ये देखिए दो फंदे ऐसे उतार लेंगे और ये इसके ऊपर से ऐसे स्किप कर देंगे। ये देखिए पूरे हमारे Armhole ki cutting हो गई है। अब हमने सीधा सीधा जैसा हमारा डिज़ाइन है सेम ऐसे ही बना लेना है। अब कटिंग हमारी दोनों साइड से पूरी हो गई है Armhole की। तो इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, Armhole ki cutting हो गई है। अब सिर्फ हमने ऐसे ही बना लेना है जैसे हमारा डिज़ाइन चल रहा है। सात इंच तक हम और बना लेंगे। यहाँ से हम सात इंच तक बनाएंगे तो हमारा ये बैक पार्ट पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.